हलो स्वाथियो नमस्कार मेरा नाम है हमत और आप देख रहे हैं हमत सोनी ऑफिशल आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप गूगल ड्राइब पर अपने वीडियो का बैक अप ले सकते हैं और उनका लिंक बना सकते हैं तो सबसे पहले आपको गूगल ड्राइब पर जाना हो और यह होगा तो मैंने यह एप इंस्टॉल किया हुआ है आप चाहें तो इसे प्लेट जो कर सकस्ते हैं जोने ऑप सर्च करेंगे ड्राइब जिसे ड्राइब ऑलकता चै можете सामने गूगल ट्राइब दिखाई पड़ेगा इसे इंस्टाल कर लेंगे ओपन करने के बाद और द तो आपको अप्लोड करने की अनुमती देगा यानि कि आपका डेटा यूज़ नहीं होगा अगर आपको मोबाइल का डेटा खुला हुआ है तो भी ये फाइलों को अप्लोड नहीं करेगा इसके लिए आपको वाइफाई ओन करना पड़ेगा लेकिन अगर आपने इस अप्शन को किया हुआ है तो वाइफाई के अलावा डेटा को भी वह एक्सेप्ट करेगा और आपकी फाइलों को सेफ कर सकेगा तो आप ध्यान रखें इसको और या आफ आपको कर लेना है तो चल यह को र vine पर अप्लोड करना है सबसे पहले हम गैलई में जाएंगे की मजाने हैं मालीज़े मुझे यह वीडियू अपने ड्राइब पर अपपलोड करना है तो हम सिंबिल यहां से नीचे बटन लिया हुआ है कि असंद का उस पर जाएंगे सेंड पर जाने के बाद हम यहा करेंगे उपर टाइटल आएगा इसका टाइटल भी हम चेंज कर सकते हैं माली यह हमने वीडियो बन लिख दिया और इसके बाद हम एकाउंट दिखाएगा कि किस एकाउंट पर जा रहा है नेक्स्ट इसमें आएगा फोल्डर का उपसन तो इसको जब हम टच करेंगे तो मैंन दबाएंगे तो प्रिपेरिंग टू अप्लोड फाइल लिखकर आ जाएगा और यह जो वीडियो है हमारा कि ड्राइब पर जाने लगेगा देखिए यह लिखकर आ रहा है सिंकिंग आइटम ड्राइब इस इंकिंग योर फाइल एंड अपलोडिंग वन फाइल आप देख दो आ रहे हों गया आ यानि आपकी फाइल अपलोड हो रही है मेरा वाइफाइब का कनेक्शन है थोड़ा तेज है तो यह जल्द हो जाएगी लेकिन आप लोग चाहे तो डेटा कनेक्शन को यूज करके आप फाइल को दीरे दिरे भी अपलोड कर सकते हैं तो लिखके आ र और Google ड्राइब पर हम जब जाएंगे तो यहां पर बहुत सारे फोल्डर तिखाए देगा और इस फोल्डर में हमने ध्यान दिया हो तो हमने शिक्षा विभाग वाले फोल्डर में फाइब अपलोड की थी तो मैं मैं उस फोल्डर के अंदर चला जाता हूं इस फोल्डर में और यहां पर हम देख पा रहे होंगे वीडियो 1 के नाम से देखे यह फाइल डोकेट हो रही इसको हम प्लेविका सकते हैं यह फाई हमने देख ली यहां पर पड़ी होई है अगर हमें किसी को भेजना है तो हम क्या करेंगे इस फाइल को भेजने के लिए यहां पर इस फाईल में जो तीन डॉट्स बने वोए हैं इना टच करेंगे और टच करने के बाद यहां पर option आ रहा है send a Copy इसको टच करेंगे और पूछेगा कि location अगर आप इसको WhatsApp पे बेजना चालते हैं फेस्दूक बेजना चालते हैं तो आप यहाँ से इसको send कर सकते हूं मैं यहाँ पर WhatsApp select कर लेता हूं यहाँ से मैं select कर लेता हूं मानलीजे कि उनना टीचर's group मैं इस फाईल को मने ह Balloster किया और यहां पर गुर्प को select किया और Group select करने के बाद हमने इसको ओआ करकिया बटन या forward को बटन है इसको हमने टॉच्च कर दिया दिए अब इस फाईल को भीजनी का दूसरा तरीका कि इस फाईल का का option आएगा इसको हम टेच करेंगे यह link हमारा copy हो जाएगा link copy to clipboard लिखकर आ जाएगा अब हम जाएंगे WhatsApp पर जिस किसी भी group को खोलना चाहते हैं उस group को खोल कर हम यहां पर थोड़ी देर dot दबाएंगे तो इसमें यहां पर message box यहां पर tap करेंगे और थोड़ी देर तक दबाएंगे तो paste का option आजाएगा और इस paste को हम दबा देंगे तो वह link आपका दिखाई देने लगेगा और इसको हम send कर देंगे इस तरीके से हम link send कर सकते हैं एक चीज और ध्यान देने लाइख है कि जब हम link को भेज रहे हों तो सबसे पहले हमें इसकी security check करना भी जरूरी है कि आपने वीडियो में security okay की हुई है कि नहीं कि और कोई इसको देख पाएगा या नहीं इसके लिए हम वापस तीन डॉट्स पर जाएंगे और सबसे last में है देखिए details and activity इस file का जो नाम दिया हुआ है इस file के तीन डॉट्स को टच करेंगे और सबसे last में जाएंगे लिखा है details and activity इसको टच करेंगे तो यह कह रहा है देखिए who can access who has access यहां पर हम इसको टच करेंगे अभी क्या है मैं इस file को अकेले देख पा रहा हूं अगर और किसी को दिखवाना चाहते हैं तो who has access की जगह पर इसको टच करेंगे और यहां पर जो रिस्टेक्टेड लिखा हुआ है इसको हम चेंज कर देंगे और फिर last में आएगा anyone with this link इसको अगर हम कर दे सकता है कि कोई भी इस link को देख सकता है ऐसा आप किसी folder में भी कर सकते हैं कि पूरे-पूरे folder को आप शेरेबल कर सकते हैं सेटिंग चेंज करके और ठीक है इस तरीके से आप किसी भी link को ग्रूप में भेज सकते हैं कुछ ध्यान देने वाली बाती है कि Google Drive पर आपको 15 GB का ही फुल स्पेस मिलता है इसके बाद आपको स्पेस नहीं मिलेगा दूसरा आपको ध्यान रखना है कि सेटिंग में जाकर के वाइफाई का ओप्सन जरूर आफ कर दें इससे क्या होगा कि आपके mobile data से भी file upload हो सकेगी तीसरी चीज मैंने बताई कि security का ध्यान रखना है किसी भी फाइल को अगर आपको shareable बनाना है तो इसके तीन डॉट्स पर जाना है और details and activity को क्लिक करना है और यहां पर not shared आ रहा है उसको touch करना है और यहां से इसको access दे देना है change option में जाकर के तो आप फाइल किसी को भी send कर सकते हैं और वो फाइल उसको दिखाई देगी बगार इस फाइल आपको आपकी कोई भी फाइल खोल नहीं सकता है तो इस तरीके से आप collect कर सकते हैं data अपने Google Drive पर 15GB का free space मिलता है हर email ID के साथ तो इसको use करिए अगर वीडियो आपको useful लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ collect के साथ इसको share कर सकते हैं thank you very much